हेलो दोस्तों, welcome to Seekho CA Student. आपका यहाँ पर बहुत बहुत स्वागत है। हम बात करेंगे कि एक्सपेक्टेड डेट क्या है। बहुत सारे टीचर्स वीडियो उतार रहे हैं इसके ऊपर। मैं आपको एक्सपेक्टेड डेट अपनी बताऊंगा और जो कि देखना बिल्कुल करेक्ट निकलेगी। अगर मैं एक्सपेक्टेड डेट की बात करूँ तो आप एक कॉमन सेंस लगाइए। हमेशा हमेशा क्या होता है, हमेशा नवंबर में पेपर होते हैं फॉर एग्जांपल, तो दिसंबर का टाइम आईसीएआई लेता है पेपर को चेक करने के लिए, और जनवरी, जनवरी में हमेशा फर्स्ट वीक में आईसीएआई फाइनल का रिजल्ट दे देता है, और थर्ड वीक में, जहाँ की डेट भी मैं आपको बता सकता हूँ, 18, 19, 20 की डेट होती है जब आई, आईसीएआई इंटर और फाउंडेशन का रिजल्ट दे ही देता है। तो मेरे हिसाब से इस बार भी आईसीएआई यही करेगा। जुलाई में पेपर हुए थे तो पे एग्जामिनर कम से कम अगस्त तो लेगा ही लेगा पेपर को चेक करने के लिए, और अगस्त हो जाने के बाद सितंबर के फर्स्ट वीक के अंदर अंदर, फर्स्ट वीक का मतलब है 1 से 7 तारीख के अंदर अंदर आईसीएआई फाइनल का रिजल्ट दे देगा, और 15 तारीख से लेकर 21 तारीख तक के बीच में आईसीएआई इंटर और फाउंडेशन का रिजल्ट दे देगा। इसमें ही दोस्तों आप प्लस 2 से 3 डेज मान के चलिए, आईसीएआई इतना टाइम और ले सकता है, और इसमें भी 2 से 3 डेज मान के चलिए, मतलब 25 से पहले आपका रिजल्ट इंटर और फाउंडेशन का आ जाएगा और 10 से पहले पहले आपका रिजल्ट फाइनल का आ ही जाएगा। इसके पीछे एक बड़ा, बहुत बड़ा रीज़न ये भी है। देखिए दोस्तों, आईसीएआई ये ज़रूर चाहेगा, आईसीएआई ये ज़रूर चाहेगा कि सितंबर के बाद, सितंबर में अगर रिजल्ट आ रहा है आपकी मतलब, अ, फाइनल का और इंटर का, तो वो ये ज़रूर चाहेगा कि अक्टूबर और नवंबर आपके पास 2 महीने हो, तभी आईसीएआई ने इस बार पेपर भी दिसंबर में रखा है। अगर आईसीएआई को मतलब, अ, नवंबर में ही पेपर रखना होता और नवंबर ही डेट होती तो आपका रिजल्ट और जल्दी देने की कोशिश करता, लेकिन आईसीएआई का मेन टारगेट यही रहेगा दोस्तों कि वो रिजल्ट को, वो रिजल्ट को सितंबर के अंदर दे ही दे, ताकि, ताकि नवंबर, अक्टूबर और नवंबर आपको पढ़ने के लिए 2 महीने एक सफिशिएंट टाइम मिल जाए, जिससे कि आप अच्छी से अच्छी तैयारी कर पाएँ और दिसंबर में आप पेपर में बैठ सकें। तो इस वजह से सितंबर के अंदर पूरे पूरे चांसेस हैं आपका रिजल्ट आने का। 10 से पहले पहले आपका, अ, फाइनल का रिजल्ट आ जाएगा, और, अ, इंटर और फाउंडेशन की बात करूँ तो वो 20 या 25 से पहले पहले आपका आ ही जाएगा रिजल्ट। तो थैंक यू दोस्तों, इसी के साथ जुड़े रहिए। जय हिंद and have a nice day.